मैं दुबारा से शुरू कर रही हूं समास बैटे समास हमेशा दो पदों में होता है समास हमेशा दो पदों में होता है यानि दो चब्द जब जुड़ जाते हैं दो पद जब जुड़ जाते हैं वहां समास होता है बैटे संदी होती है दो वर्नों में जैसे हिम प्लस आला है अब इसमें इसका निकाला और ये वाला निकाला तो दोनों जुड़के आके मात्रा बढ़े ही मालए देट वोज संदी ठीक है अब हम कर रहे हैं समास समास है हिम का आलए है वही चीज लेकिन हम इसका विग्रह करेंगे हिम का आलए बरफ का घर ये समास हुआ हिम आलए का विग्रह होगा हिम का आलए तो हम इसे लिख देंगे तत्पुरु समास यह जो समास हम आगे डिटेल में समझने वाले हैं हम उनका भेज लिख देंगे तो समास होता है इसमें हमेशा इसमें हमेशा दो पद होते हैं एक हिम और एक रखिएगा कि समास में हमेशां दो पद होते हैं को कि दो पदों का समू होता है समास कि इसका विग्रह करते हुए जब भी हम समास का विग्रह करते हैं तो विभक्ती चिन लगता है विभक्ती चिन मीज कारक का चिन लगता है जब भी हम समास का विग्रह करते हैं तो कारक का चिन लगता है समस्त पद बनाएं एक होता है समस्त पद यानि उसको ज्वाइन कर दो तो समस्त पद में विभक्ति चिन का लोप हो जाता है, गायब हो जाती है विभक्ति चिन, अब समास के कितने भेद हैं, वो करते करते, we will start from first two, पहले दो, पहला है द्वंद्व समास, और द्विगु समास, अब इन दोनों का लिखने का तरीका देखिए, द्वंद्व समास, इसे ऐसे भी लिखा जा सकता है, इसे ऐसे भी लिखा जा सकता है, द्वंद्व, द्विगु, आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, दो के नीचे वो है तो वो पूरा है यहां पर मैंने दो हलंत वाला डाल दिया और वो पूरा लगा दिया इस तरह भी लिखा जा सकता है यहां फिर यह ऐसे भी लिखा जा सकता है द्वंद्रू ठीक है यह हर तरह से राइट है लेकिन मानक्त रूप यही है अब समास का शारी चब्द का, अब द्वंद्समा सल हम कर रहे हैं, द्वंद्व मेंज़ दो शब्द, «opposite words», द्वंद्वू, विपरीथ शब्द होते हैं इसकी Bakit में आप लिख सकते यह यह परीज चब्द होते हैं मैक्सिमम अमले नहीं होते ही विपरीज हैं तो बेनित चब्द होते हैं जैसे माता-पिता, दही बड़ा, आग-पानी, अरजुन भीम, हिमार-जुन ओके यह होते ही हमेशा दो चब्द विपरीज चब्द हैं जैसे दही बड़ा, दाल, चावल, मांग, बाफ, इस सारे यह सारे तकरीबन ओपोजिट वर्ड वोते हैं द्वन्द वस्मास में, ओके, मुविंग तु थे सेकंड वन, द्वीगू, मैंने आपको बताया, दो होनी हैं, पद दो होंगे, जैसे नहीं और बड़ा, दो वर्ड्स होंगे, दाल और चावल, मां और बाप, दो-दो श्रब्द होंगे, दो-दो पद होंगे इसमें, ठीक पहला पद हमेशा संख्या वाच्ची होगा, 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 पहला पद हमेशा संख्या वाच्ची होगा For example, चौ रहा, चौ मासा, त्री फला, ठीक है? चार पाई, पंचा मृत, लुक अधीस वर्ड़्स, चौ रहा, दोस, दो पद है, पहला पद संख्यावाची है, चौ मासा, पहला पद संख्यावाची है, त्री फला, पहला पद संख्यावाची है, त्री मीन्स त्री, ओके? चार पाई, चार, पहला पद संख्यावाची है, पंचामरित, पंच, पहला पद संख्यावाची है, ओ होते हैं त्री व थी कौलों का शायर थुप्हाइब है जिसकी यहां पर चार पाइओं का समूख पंचामरित पांच अम्रितों का समूख सब्तरिशी सब्तरिशी सात रिशियों का समूख ठीक है ध्विगु में हमेशा काउंटिंग आएगी पहला पद हमेशा तंख्या बात्ती होगा इस बार बेटा एक्जाम्स में आपको multiple choice questions आने हैं या बहुँ विकल्पी प्रेस इंजिने हम कहते हैं उसमें हमें मालूम होना चाहिए इसके दोनों पद बराबर होते हैं इसके दोनों पद बराबर होते हैं पहला भी और दूसरा भी प्लीज definitions अपनी copy पे मतलब side पे करके लिखते जाएं इसमें दोनों पद बराबर हैं इसमें पहला पद संख्या बात्ती है देखें प्रेशन पूछा जा सकता है आपसे जिस समास में पहला पद संख्या बात्ती हो उसे क्या कहते हैं नीचे options दी होंगी आपको उसका जवा चाहित है हमने दो समास के बेड कर लिए दवण्द्व और विगू प्र अगर आपको इन दोनों में कोई संखे है तो आप मुझे बता सकते है दयुक्षिता कि अस्ती समझ में आ गया हूभ माम वो था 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 मैंने था था मैंने था था मैंने था था कि मैं को समझ आ गया तो इतने बात क्लियर हो गई देखिए यही ग्रैमर का टॉपिक यही चीजे अंत तक जाने हैं और हम समझेंगे नहीं हम क्लास में प्रेजन जी नहीं होंगे बिलो जन फिस्टी परसेंट प्रेजन्स होगी तो मैं कैसे समझा पाऊंगी वैने घर जा जा के तो समझाना नहीं है बिटा सबके ओके तो यह दोनों क्लियर हो गए अब इन दोनों को करते कैसे हैं पहले यह देखते हैं कि आपको प्रश्न दो तरह से आ सकता है समास का विग्रह करें और भेद बताएं और अगर बेटें मल्टीपल छोरेस में आता है वहाँ तो आप कही नहीं सकते हैं प्रश्न क्या बन क्या जाएगा तो समाज का विग्रह करें और भेद बताएं एक तो यह होता है इसमें दिया होगा आपको समाज का विग्रह करना होगा जैसे चौर राहा दे दिया और दे दिया भीमार जुन दो शब्द दे दिये हमें इन दोनों का विग्रह करना है और भेद बताने पिटे तो चौर राहा इसका विग्रह हम करेंगे आंसर हमारा होगा चार राहों का समूख और हमें भेद बताना होगा ये ये हमारा है द्विगुसमाज ये तरीका है करने का ओके भीमा अर्जुन भीम और अर्जुन ये होगा हमारा द्विगुसमाज ये होगा हमारा द्विगुसमाज अमीद है ये दोनों समास आपको भी अब अगर आगर इसका दूसरा प्रेश्चन देखी स्काइल नमबर वां गया तर लमबड व्या जाए इसका समस्थर्पद बनाएं प्रिद्ध बताएं और अ समस्तपद बनाएं और भेद बताएं अब इसमें क्या होगा आपको दिया होगा और एक्जाम्पल आपको दिया हुआ कड़ी चावल कड़ी और चावल आपको इसतारे दिया होगा कड़ी और चावल ओके यहां दिया होगा साथ रिशियों का समूह आपको इस तरह दिया होगा और आपको इसका समस्तपद बनाना होगा और बेद बताना होगा तो क्या करना है इसका उल्टा यानि कड़ी चावल को हम लिख देंगे यहां पर कड़ी हाइफन चावल और साथ में हम लिख देंगे यह है कि द्वंद्वस मास कि अब साथ रिशियों का समूह इसको हम लिखेंगे सब्त रिशी और इसके आगे इसका उत्तर लिख देंगे द्विगू समास मैंने आगे भी आपको बताया हुआ है फिर दुबारा बता रहे हूं द्विगू मींज द्विगू का मीनिंग ही होता है दो गाएं द्विगू का अपने आप में मीनिंग होता है दो गाएं क्लियर करता है कि यह काउंटिंग की बात करते हैं हैं ठीक है दो गाएं को यहांपे न्वोड़न देता दो गायों का सुआ हुआ le4 कम कि अधि आप जमाड वदा ने थ्माच्वास अ अल्च्रवर समस्तपत की तो इसका समस्तपत होगा द्विगू और भेद होगा द्वीगुसमास ठीक है विटे इतना स्वष्थ हो गया उमीद है सबको इतना स्वष्थ हो गया होगा शुट वे मूब तुट थर्ड वैभवी तीसरे की और चला जाए ओके येस माम ठीक है विटे करेंगे बिटे यहां पर करंधार्यस मास Spelling बहुत ध्यान से करने है करम धार्यस मास रवादा है करम धार्यस मास तीसरा और चौथा हम करेंगे बहु व्रिही बहु व्रिही बहु व्रिही स्पैलिंग्स बहुत ध्यान से करने हैं बहु व्रिही समास अब हम पहले लेते हैं करम धार्यस मास मैंने आपको बताया समास में हमेशा दो ही पद होंगे हमेशा दो ही पद होंगे समास में कि करम धार्यस मास में एक विषेशय होगा है कि करम धारे समास में एक विशेशन, एक विशेश्य, विशेश्य मींज संग्याशब्द, विशेशन आपको बहुत अच्छी तरह मैं पता है, एड्जेक्टिव विशेशन विशेशन जो उसकी विशेश्ता बताता है, जैसे महातमा, अब देखिए महात्मा शब्द दो शब्दों से मिलके बनाए है नाइंस में हमने संदी की हमें पता है महान आत्मा महा आत्मा ओके तो इसका हम विग्रह कर देंगे महान आत्मा है जो महान आत्मा है जो यह अगर हम इसे महान आत्मा भी लिख दें तब यह ठीक होगा यानि एक विशेशन एक विशेश्य महान विशेशन और आत्मा विशेश्य ठीक है विचिए महान विशेशन आत्मा विशेश्य महान आत्मा है जो कौन सा समास हुआ ये करम धारे समास ओके टेक अधर एन अधर वार्ट देखिए महात्मा के बाद हम लिखते हैं हम लेते हैं नील गाएं विग्रह होगा नीली गाएं है जो ठीक है नीली गाएं है जो पितंबर पीला अंबर है जो पीत मीज पीला अंबर मीज बस्तर हमें मिनिंग लिखना ही नहीं गई भी पीत अंबर है जो पीला अंबर है जो पितंबर इसी तरह इसमें एक तो इस तरह की वर्ट जोंगे एक रूपी वाले शब्द भी होते हैं जैसे क्रोधागनी अब देखो इसमें भी इसमें भी बेटे दो ही शब्द हैं एक क्रोध एक अगनी ठीके एक क्रोध एक अगनी आग जैसा गुस्सा क्रोध अगनी रूपी क्रोध ठीके इसका विग्रह होगा पीछे वाला चब्द आगे ले आएंगे अगनी रूपी क्रोध इसमें ज्यादा तर पीछे वाला हिस्सा आगे आ जाता है जैसे देह लता देह लता लता मींज क्रीपर देह मींज शरीर जिसका बहुत पतला शरीर है बिल्कुल क्रीपर जैसा तो हम क्या कहेंगे लता को आगे ले आएंगे लता रूपी देह जिसका शरीर क्रीपर जैसा है क्रीपर बेल लता रूपी देह करमधार अगनी एक विशेशन एक विशे एक विशेष्षन एक विशेष्टेफ करमधारय कमाने बिटा सबस्ट्थुआ करमधारय समास दक्षिता हो गया और रुहानी 10th class 10th B रोहानी बिटा क्लियर हुआ सबस्ट्थुआ ठीक है विचे की मानी प्रेस्थुआ येस बिटा बरिंदा बिचे बिटा सबस्ट्थुआ बिटा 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 मुझे मालूम तो होना चाहिए आर यू इन दे क्लास और नॉट अनी साइन अनी वोईस बिटा आर यू देर कांट से कहीं मुझे निकली हुई है चलिए कोई बात नहीं हम आगे चलते हैं नेक्स्ट पे चलूँ मैं बहू रिही समास अब यह जो बहू रिही समास है न कि किसी तीसरे को इंडिगेट करता है यानि इसमें भी दो पद हैं ना पहला पद ना दूसरा पद कोई इंपोर्टेस ने किसी तीसरे की और हम इशारा करते हैं जैसे यह देखी किसी तीसरे की और इशारा यानि किसी एक खास का नाम होता है इसमें किसी तीसरे की और इशारा ना फर्स्ट प्रेफरेंस ना सेकिंड प्रेफरेंस तीसरे की और जैसे लंबोदर मैं किसको मिटाओं यह वर्ड मिटाती हैं जैसे बटे लंबोदर अब इसमें भी दो शब्द हैं एक लंबा और एक उदर संधी हुई हुई है आपको पता है लंबा आ और उ मिलके ओ बने हुए ठीक है लंबोदर तो इसमें लंबा और उदर दोनों की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है इसे हम करमधारे में ले जा सकते हैं लंबा भी चेशन है उदर पेट करमधारे में ले जा सकते हैं लंबोदर लंबोदर तो केवल और केवल श्री गनेश को का जाता है किसी और का नाम लंबोजर नहीं होता, किसी और को लंबोजर नहीं का जाता, दीख है, तो लंबोजर शिरी गनेश को का जाता है, ना लंबे की इंपोर्टेंस, ना उदर की इंपोर्टेंस, it is indicated to someone else, लंबोजर, लंबा, उदर, लंबा या बड़ा, उदर है जिसका है जिसका देखो ये लाइन जब आप डोलते हो ना जब ये लाइन बोलते हो ना बड़ा उदर है जिसका कौन वई कौन वई आगे त्वच्चन आता है कौन तो हमें देना होगा श्री गनेश श्री गनेश और इसका भेद हो गया अब आप कहेंगे कि मैम हम लोगों को अगर ना नाम पता हो लंबोदर ना याद आए किसको कहा जाता है तो समस्या हो जाएगी तो बैटे वेरी फ्यू वर्ड्स आर देर हम अपनी बुक में ध्यान से पढ़ेंगे तो हमें प्रैक्टिस के साथ पता चल भी जाएगा जैसे जैसे नील कंट हमने उसमें किया था इधर लेकर जैते यह देखें नील गाए ने नील कंट अब नीला कंट भी हो सकता है नीला गला किसी ने कलर किया हुआ है ठीक है लेकिन हमें मालूम है नीला गला किसका होता है नीला कंठ है कि इम लिखें और बहुब्री समास अब इसका नीला कंठ है जिसका चिछ जिसक शिवक जी? इसी तरह so many words are there, जैसे वो है, अंशु माली, अंशु माली, मैं लिक रहे हूं, बर्ड है, अंशु माली, कई जगें पे लगो बड़ी ही डाली होती है, कई जगें पे लगो चोटी इवी डाली हुई होती है, अब चलिए देखिए, अंशु माली, अंशु मीज किरने माला है, जिसकी सूरे, ब्रैकेट में आएगा सूरे, ठीक है, अंशु माली सूरे को कहा जाता है, मैं अपने लेक्चर को यहीं विराम दे रही हूं, हम कल इसी को continue करेंगे, इसी को लेकर चलेंगे, यहीं से दुबार चलेंगे करमधारे, और बहुसरी में मुझे आपको अंसर स्पर्च करना है अबी, ठीक है, कितना समझ में आ गया, करमधारे में एक विशेशन है, बहुसरी में किसी तीसरे का नाम लेना होगा हमें, ठीक है, जैसे मैं कहाया चले हूँ, अशु मींज आंसु, गैस if लेकिन यह तो एक गैस विशेश की बात की जा रही है अश्रू लाने वाली गैस ब्रैकेट में लिख देंगे गैस विशेश वहूरी हिसमास तो मैं यहां आज अपने लेक्ट्टर को बेराम दे रही हूं बचे